संशोधित नागरिक्ता कानून CAA को भले ही केंद्र की मोधी सरकार क्रांतिकारी कदम बता रही हो लेकिन हकिकत ये है कि इस भेदभावपूर्ण कानून से देश का धर्म निरपेख शितानाबाना कमजोर हुआ है जिस पर अमेरिका ने भी चिंता जाहिर की है अएन्डी टीवी के एक खबर के मताबिक अमेरिकी विदेश मंत्राले के एक अधिकारी ने भारत में धार्मिक स्वतंतरता की मौझूदा स्थती को लेकर चिंता व्यक्त की इसके साथ ही उन्होंने मामले को भारती अधिकारियों के समक्ष उठा कर इसके समाधान पर चर्चा की हाल ही में भारत के दोरे पर आये अमेरिकी अधिकारी ने कहा कि भारत में जो हो रहा है वो चिंता जनक है इस मुद्दे को लेकर मैंने भारतिय विदेश मंत्री और भारतिय राचदूद से मुलाकात भी की और इस पर चिंता व्यक्त की थी। अधिकारी के मुताबिक अमेरिका ने इस में से कुछ मुद्दों पर मदद करने और इन्हें मिलकर हल करने की पेशकश भी की है। अधिकारी का ये बयान ऐसे समय में सामने आया है जब अमेरीकी विदेश मंत्री माइक पॉम्पियों ने 27 राश्ट्र के लिए इंटरनाशनल रिलीजियस फ्रीडम एलाइंस का एलान किया है। बददे की भारत में संशोधित नागरिक्ता कानून के खिलाफ बड़े स्तर पर प्रदर्शन हो रहे है। की मुसल्मानों के लिए इस कानून में कोई प्रावधान नहीं है।